हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका हमारे चैनल active learner में। जैसा कि आज आप लोग जान रहे हैं कि आज हमारा डे है सैटरडे। डे सैटरडे को हम लोग किस पर वर्क करेंगे? डे सैटरडे को हम लोग वर्क करेंगे अपने डेली यूज सेंटेंसेस पर। आज हम लोग डेली यूज सेंटेंसेस पढ़ेंगे और जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि हम लोग डेली यूज सेंटेंसेस के लिए आदित्य सर की जो बुक है डेली यूज सेंटेंसेस, वो हम लोग रीड करते हैं। बहुत अच्छी बुक है, बहुत अच्छी बुक है, ठीक है। तो हम लोग का डे सेकेंड डे है, तो ये देखिए आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। सेकेंड डे की जो एक्टिविटीज़ हैं, जो सेंटेंसेस हैं, वो आपकी स्क्रीन पे शो हो रहे हैं। चलिए हम रीड करते हैं उनको, आप लोग भी पढ़िए, समझिए और बोलते जाइए। जब आप लोग बोलेंगे तभी आप लोग उसको सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। जब आप बोलने लगेंगे आपकी टंग पे सेंटेंस आएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सेंटेंस, मैं दिल्ली जा रहा हूँ। आई एम सॉरी मैं दिल्ली से आ रहा हूँ। I am coming from Delhi. I am coming from Delhi. मैं देहरादून से आ रहा हूँ। I am coming from Dehradun. I am coming from Dehradun. ये सब आप लोग जब पढ़ रहे होंगे तो आप लोगों को भी समझ में आ रहा होगा किस टेंस का है, ठीक है। तो वे पार्क से आए, वे पार्क से आए। They came from park. They came from park. मैं कल से काम करूंगा। I will work from tomorrow. I will work from tomorrow. Ram दस बजे से काम करेगा। Ram will work from ten o'clock. Ram will work from ten o'clock. मैंने राम से ये सुना। मैंने राम से ये सुना। सेंटेंस पहचानते जाइए गाइस, सेंटेंस आपका किस टेंस का है आप खुद ही उसको ट्रांसलेट कर सकते हैं। मैंने राम से ये सुना। I heard it from Ram. I heard it from Ram. देखिए ये सेंटेंस मैंने आपको प्रीपोजिशन में जब फ्रॉम पढ़ाया था उसमें भी मैंने बताया था I heard it from Ram. मैंने ये किताब से लिखा। I wrote it, I wrote it from the book. I wrote it from the book. हम उत्तराखंड से हैं। We are from Uttarakhand. We are from Uttarakhand. मैं दस से पाँच बजे तक काम करता हूँ। I work from ten to five. I work from ten to five. वे दुकान से ये खरीद रहा है। वो दुकान से ये खरीद रहा है। He is buying it from the shop. He is buying it from the shop. मैंने मोबाइल को बिस्तर से उठाया।
मैंने मोबाइल को बिस्तर से उठाया। I picked the mobile off the bed. I picked the mobile off the bed. Guys, आज हम लोगों ने जो पढ़ा था प्रीपोजिशन में पढ़ा था से, तो से की मीनिंग ये ऑफ भी देता है गाइज। यहाँ जो ऑफ आया है ये से की मीनिंग दे रहा है, ठीक है। I picked the mobile off the bed. Next, मैं स्क्रीन से धूल हटा रहा हूँ। I am wiping the dust off the screen. बंदर पेड़ से कूदा। Monkey jumped off the tree. Monkey jumped off the tree. Table से कप हटा दो। Move the cup off the table. Move the cup off the table. पत्ते पेड़ से गिर रहे हैं। Leaves are falling off the trees. Leaf leaves are falling off the trees. वो बस से उतर रहा है। He is getting off the bus. He is getting off the bus. मैं सुबह से पढ़ रहा हूँ। I have been studying since morning. ये सेंटेंस पढ़ के आपको खुद ही पता चल गया होगा कौन सा टेंस है। I have been studying since morning. किसमें लगाते हैं सिंस? लर्न करिए, याद करिए। तो मैं वो सोमवार से कोशिश कर रहा है। He has been trying since Monday. He has been trying since Monday. Ram चार बजे से घूम रहा है। Ram has been walking since four o'clock. Ram has been walking since four o'clock. मैं सुबह से खेल रहा हूँ। I have been playing since morning. वो कल से यहाँ है। He has been here since yesterday. He has been here since yesterday. Neha दोपहर से रो रही है। Neha has been weeping since noon. Neha has been weeping since noon. <clears throat> मैं तब से पढ़ रहा हूँ। I have been studying since then. I have been studying since then. Mummy चार बजे से घर पर है। Mom is at home since five o'clock. Mom is at home since five o'clock. मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ। मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ। I have been studying for two hours. I have been studying for two hours. वो कई दिनों से कोशिश कर रहा है। He has been trying for many days. He has been trying for many days. मैंने ये तुम्हारे लिए किया। I did it for to for you. I did it for you. वो मेरे पास पैसे के लिए आया। वो मेरे पास पैसे के लिए आया। He came to me for money. He came to me for money. मैंने पाँच सौ रुपये में मोबाइल दिया।
I gave a mobile for rupees five hundred. I gave a mobile for rupees five hundred. उसने पाँच रुपए में एक पेन खरीदा। He bought a pen for rupees five. He bought a pen for rupees five. Ram दो घंटे से घूम रहा है। Ram has been walking for two hours. Ram has been walking for two hours. मैं काफ़ी देर से खेल रहा हूँ। I have been playing for a long. I have been playing for a long. वो दस बजे दस मिनट से यहाँ थी। वो दस बजे से यहाँ थी। She had been here for ten minutes. She had been here for ten minutes. Neha दो घंटे से कह रही है। Neha has been saying for two days. Neha has been saying for two days. मैं कई दिनों से पढ़ रहा हूँ। I have been studying for many days. I have been studying for many days. Mummy कुछ देर से घर पर है। Mom is at home for a while. Mummy कुछ देर से घर पर है। Mom is at home for a while. मैं पढ़ाई के लिए दिल्ली जा रहा हूँ। मैं पढ़ाई के लिए दिल्ली जा रहा हूँ। I am going to Delhi for study. I am going to Delhi for study. वो पैसे की पैसों के लिए यहाँ आया। वो पैसों के लिए यहाँ आया। He came here for money. He came here for money. उस लड़के ने ये तुम्हारे लिए किया। उस लड़के ने ये तुम्हारे लिए किया। That boy did it for you. That boy did it for you. मैंने पाँच सौ रुपये में अपना मोबाइल दिया। I gave my mobile for five hundred rupees five hundred. I gave my mobile for rupees five hundred. तो गाइज ये हम लोगों का था डे टू, डे सेकेंड, ठीक है। नेक्स्ट डे जब इसका टर्न होगा तो हम लोग डे थ्री पर वर्क करेंगे। अभी हमें क्या करना है, ये सेंटेंसेस सुनिए और बोलने की खूब प्रैक्टिस करिए। सभी सेंटेंसेस को बोल बोल के प्रैक्टिस करिए। फिर मिलते हैं अपनी एक नई धमाकेदार, एक जानदार, शानदार एक्टिविटी के साथ। तो बने रहिए चैनल पर और जो नए हैं सब्सक्राइब करिए ताकि आप लोगों को हमारी नोटिफिकेशन मिलती रहे जब हम वीडियो अपलोड करें। तो ऐसी ही अच्छी अच्छी ट्रिक्स देते रहते हैं हम अपने चैनल पर। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, वॉच करिए। चलिए फिर मिलते हैं।